मुख मंत्री के तरफ से बिहार में एक बहुती बड़ी घोसना की गई थी कि बिहार के सभी गड़ी परिवारों को दो-दो लाग रुपय आपे दिया जाएगा बिलकुल फ्री में दो-दो लाग रुपय आपे मिलने बाला है इसको लेकर बिहार सगा के तरफ से आप लोगा गया था और अभी आप लोग का ओफिस्यल जो अधिस सूचना है वो भी आप लोगा पर जाड़ी कर दिया गया है यानि कि ये दो-धो-लाग रुपया किस तरीके से मिलने बाला है इसकी योगता क्या होगी चैन परकड़िया क्या होगी आबेदन क्या होगी सब कुछ जो आ योगता क्या आप लोग का रखा गया है बो भी मैं आप लोग को आप बताने बाला हूँ तो अगर आप बिहार के निबासी है तो आपके लिए बहुती बड़ी खुशकबरी है और अगर आप यह दो दो लाग रुपया लेना चाहते हैं तो आप वीडियो को पूरा जरूर द दिजे साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दिजे ताकि और भी जो लोग होंगे उनको आप जानकारी मिल सकेगा और हम आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छे अच्छी वीडियो है वो हमेसा लाते रहेंगे चलिए मैं आप लोग आप जानकारी देता हूँ कि ब आपलップ लोगा भी हार में हुआ था ऐसे में लगबख 94,007 कट ऐसे परिबार हैं जो बिल्कुल गडिब हैं और जिनको जो है इस योजना का लाब मिलने बाला है सरकार के तरब से जो आप लोगा जनगना किया गया है उसमें 94 लाख ऐसे पड़िबार पाए गए हैं जिनके पास की कोई भी रोजगार नहीं है और किसी भी परकार का बिजनस वो नहीं करते हैं और उनकी जो मंतली इंकम है वो जो है 6000 रुपे से भी कम है तो उन सभी लोगों रखा गया है वो आप लोगा इस हिसाफ से रखा गया है कि आपके पूरे परिबार का जो इंकम है वो 6000 रुपे मंतली से कम होना चाहिए तो आप लोगा आप लोगा लाब दिया जाएगा तो सबसे पहला तो आप लोगा क्रैटीरिय यह हो गया सबसे पहला जो योगता है व आते हैं तो आप लोग को हाँ पर जो इसका लाब दिया जाएगा बस सर्थ इतना है कि आप लोग जो उस 94 लाग जो गड़ी पड़िबार है उनके लिस्ट में होने चाहिए उसमें आप लोग का नाम रहेगा तो आप लोग आप लाब दिया जाएगा तो सबसे पहले तो इस यह योजना है आप लागू किया गया है अब यह जो योजना है दोस्तों इसकी पूरी प्रकडिया है वो आप लोग का उध्योग भग के तरब से आप लोग किया जाएगा और इस योजना का नाम आप लोग दिया जाएगा यानि कि आप जो इस योजना का नाम रहने बाला उसके बाद ही आप लोग को आप लाब मिलने बाला है इसके बारे में आप लोग को आप बताता हूँ कि किस तरीके से यह चेंद प्रक्रिया होने बाला है और किस तरीके से आबेदन होने बाला है तो योगता के बारे में मैंने आप लोग को बता दिया है अगर आप योग हैं तो ऐसे में बिहार उध्योग विभाग के तरफ से आप लोग का एक notification जारी किया जाएगा जिसमें कि आप लोग का एक समय सीमा दिया जाएगा कि लगभग एक महिने के अंदर आप लोग यहाँ पर आबेदन किजे और जितने भी लोग वहाँ पर online आबेदन करते हैं लोग को हाँ पर लाब मिलने वाला है मालीजे 94 लाख लोग हैं तो यहाँ पर सरकार ने लक्ष रखा है कि लगभग 5 साल में जो है सभी को हाँ पर लाब दे दिया जागा तो ऐसे में जो कुछी लोग को हर साल यहाँ पर लाब मिलने वाला है और अगर ऐसा होता है और आप लोग का selection नहीं होता है तो ऐसे में दुबारा भी आप लोग को मौका दिया जाएगा यानि कि अगले साल जो आप लोग का आवेदन होगा उसमें भी आप लोग को मौका दिया जाएगा तो इस तरीके से आप लोग का पूरा प्रक्रियार रहने इनकि हर साल जो है एक limit आएगा कि 5 ललग Bye 11 या इस लगओं को लाब आप मिलेगा और उस रिषाबसे आप लोग का आवेदन जितने भी लोग करेंगे उन में आप लोग का अपे selection होने बाला है आप selection किस वड़ों से होगा तो जिनका जिनका भी नाम आप लोग का आता है, जो भी लिमिट बनाया गया है, उस हिसाफ से जितने भी लोग का आप नाम निकल के आता है, उन सभी लोग को आप दो दो लाग रुपया दिया जाएगा, तो इस तरीके से आप लोग का जो चेन परक्लिया है, वो आप लोग का हो तो लगवग आप मानसकते हैं कि एक से दू महीने का समय अभी यहाँ यानि कि अगले साल 2024 से आप लोगा जो आवेदन है वो इहां पर शुरू हो सकता है तो इसलिए अभी आप लोग को हाँ पर इंतजार करना है अभी आप लोग का आवेदन प्रकडिया शुरू नहीं किया गया है लेकिन जो इस योजना के बाड़े में पूरा जनकाई दे दिय बस आप लोगों को याद ये रखना है कि इस योजना का जो नाम रखा गया है वो बिहार लगो उध्मी योजना पर नाम रखा गया है और इसी नाम से अब आप लोग का आवेदन भी होने बाला है तो यह पूरा प्रकडिया रहने बाला है अगर आप 2,002 रुपे का लाग कुछ जानकाली मिल सके हम मिलते आपको अगली वीडियो में तो तक के लिए धन्यवाद